नमस्कार साथियों, हमारे YouTube channel superexclamationtutorial पर आपका स्वागत है। आज हम 14 नवंबर को होने वाले UPSC National Defence Academy, Naval Academy and combined defence service 2021 second exam के लिए general ability test यानी GAT का कुछ क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे, जो कि इस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आइए साथियों, बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथियों, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन देखिए, असम राइफल्स के महानिदेशक यानी कि director general of Assam rifles किन्हें बनाया गया है? तो उसका आंसर है साथियों, लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर को हाल ही में असम राइफल्स का इक्कीसवां महानिदेशक बनाया गया है। ये भी ध्यान रख लीजिए कि असम राइफल्स के इक्कीसवें महानिदेशक किन्हें बनाया गया है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो असम राइफल्स के इक्कीसवें महानिदेशक आपका लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर को बनाया गया है। साथियों, ये भी जान लीजिए, असम राइफल्स है जो कि भारत का सबसे पुराना पैरामिलिट्री फोर्स है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों, तो अब next question, question number two देखिए, हॉर्नबिल उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? साथियों, तो हॉर्नबिल उत्सव भारत के नागालैंड राज्य में मनाया जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपका नागालैंड होगा। साथियों, आप सभी प्रश्न का स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा। साथियों, तो अब next question, question number three देखिए, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान आपका उड़ीसा राज्य में स्थित है, इसलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आपका उड़ीसा राज्य होगा। साथियों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। साथियों, तो अब next question, question number four देखिए, मिर्च में कौन सा तत्व उन्हें तीखा बनाता है? कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, इसको ध्यान से याद करिएगा। तो मिर्च में कैप्साइसिन तत्व है जिसके कारण मिर्च तीखा लगता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपका कैप्साइसिन हो, हो जाएगा साथियों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number five देखिए, ग्रहों के गति के तीन नियमों की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो ग्रहों की गति के तीन नियमों की खोज आपका जोहान्स केपलर के द्वारा की गई थी, इसलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आपका जोहान्स केपलर होगा साथियों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number six देखिए, भारत और श्रीलंका के बीच सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? भारत और श्रीलंका के बीच जो प्रत्येक साल सैन्य अभ्यास होता है, मिलिट्री एक्सरसाइज होता है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम आपका मित्र शक्ति है साथियों, इसलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आपका मित्र शक्ति हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number seven देखिए, पाथवे टू गॉड पुस्तक लेखक कौन है? एकदम ध्यान से देखिए, question number seven, pathway to God पुस्तक लेखक कौन है साथियों? तो पाथवे टू गॉड पुस्तक के लेखक आपका महात्मा गांधी हैं, इसलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आपका महात्मा गांधी होगा साथियों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number eight देखिए, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी किस नदी के किनारे है? स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी आपका हडसन नदी के किनारे है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आपका हडसन नदी होगा। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है जो हडसन नदी के किनारे है। साथियों, ये भी ध्यान रखिए, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में स्थित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों, तब next question question number nine देखिए। विश्व पशु दिवस मनाया जाता है, यानी कि विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? When commemorate world animal day. तो world animal day commemorate world, फिर से ध्यान से देखिए साथियों, विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? मनाना का मीनिंग होता है कॉमेमोरेट, तो इसलिए वर्ल्ड एनिमल डे को फोर्थ अक्टूबर को कॉमेमोरेट किया जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर फोर्थ अक्टूबर होगा साथियों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number ten देखिए, जो कि लास्ट क्वेश्चन है। क्षार जब जल से अभिक्रिया करता है तो कौन सी गैस निकलती है साथियों? तो क्षार जब जल से अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है साथियों। आपके प्रश्न में नाइट्रोजन गैस रहेगा, ऑक्सीजन गैस रहेगा, फास्फोरस रहेगा और हाइड्रोजन रहेगा। तो जो भी जिस भी ऑप्शन में हाइड्रोजन गैस रहेगा उसको टिक मारना है साथियों, इसलिए आपका इसका हाइड्रोजन गैस आंसर हो जाएगा। साथियों, अगर हमारा ये इनिशिएटिव आपके एग्जाम के लिए बेस्ट लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, और आपने अभी तक हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो जय हिंद साथियों, अब हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलते हैं।